हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ झटपट बनने वाली नाश्ते की रेसिपी। जब कभी भी आपके पास टाइम कम हो और कुछ सिंपल बनाने का मन कर रहा हो तो आप इस रेसिपी को आसानी से बना सकते हो। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और बनाना भी ईजी है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना होगा दो चम्मच बेसन। नॉर्मल बेसन है जो हमारे घरों में रहती है, वही बेसन है। तो इस बेसन में डाल देते हैं नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। थोड़ा सा इसलिए डाल रहे हैं ना कि हल्का सा पीलापन आएगा तो अच्छा लगेगा देखने में। और आधा चम्मच जीरा धनिया पाउडर। और साथ में तीखापन के लिए एक हरी मिर्ची काट के डालेंगे और थोड़ा सा कलरफुल दिखेगा उसके लिए धनिया पत्ती। आधा चम्मच डाल देते हैं अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का पेस्ट डालना पूरी तरह ऑप्शनल है, यदि आप खाते हो अदरक लहसुन तो आप डाल सकते हो। तो अब इन सभी चीज़ों को पहले सूखा इस तरह से मिक्स कर लेंगे। तो अब ये सूखा मिक्स हो गया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के घोल लेना है। नॉर्मल हम लोग जितना चीला बनाते हैं बेसन का, उससे थोड़ा सा गाढ़ा रखना है घोल को। तो स्टार्टिंग में थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी डाल के पहले घोल लेंगे। जो भी गुठलियाँ रहेगी अच्छी तरह से टूट जाएगी, उसके बाद और भी पानी डाल देंगे। तो ये बेसन का घोल बन के रेडी हो गया। इतना हमने गाढ़ा रखा है। तो अब इसे साइड में रख देते हैं और लेते हैं थोड़ी सी कटी हुई सब्जियाँ, जैसे गाजर को हमने ग्रेट कर लिया है, एक टुकड़ा प्याज लिया है, एक टुकड़ा शिमला मिर्च और थोड़ा सा पनीर। पनीर की जगह आप चीज़ भी डाल सकते हैं। अब लेनी है रात की बची हुई रोटी। यदि आपके पास दो पीस भी रोटी बची हुई तो आप इस रेसिपी को बना सकते हो, दो कोई आसानी से खा सकते हैं। लेकिन आज मेरे पास यहाँ पे तीन पीस रोटी बची हुई है, बिल्कुल भी बर्बाद नहीं होगी और बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो रोटी तो सिकी हुई है, तो क्या करेंगे, एक तवा में एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल डाल के रोटी को इस तरह से चारों साइड से घुमा देंगे कि पूरा चारों साइड रोटी में तेल लग जाए। अब बेसन का घोल जो रेडी करके हमने रखा है उस घोल को इस तरह से चारों साइड पूरा फैला देंगे। कहीं भी खाली नहीं रहना चाहिए, नहीं तो थोड़ी फीकी फीकी लगेगी इसी। और इस तरह से एकदम पूरे अच्छे से कवर कर देना है रोटी को कि कहीं से पता ही नहीं चलेगा कि ये रोटी के ऊपर डला हुआ है बेसन। अब बेसन के ऊपर वेजिस डाल देंगे। वेजिस डालने से कलरफुल लगता है देखने में, खाने में भी स्वादिष्ट लगता है और क्या बोलते हैं हेल्दी भी है। यदि आपके बच्चे कोई इन सभी सब्जियां नहीं खाते हैं तो उसके बदले आप कोई दूसरा सब्जी भी डाल सकते हो। तो बस हल्का हल्का हाथ से इस तरह से प्रेस कर देंगे कि सभी सब्जियां चिपक जाए बेसन में, क्योंकि बेसन गीली है। अब हल्का हल्का बेसन सेट हो चुका है तो अब इसमें थोड़ा सा ग्रेट कर देंगे पनीर। पनीर की जगह आप चीज़ भी डाल सकते हो। चीज़ जब डालोगे तो जब पूरी अच्छी तरह से रोटी सिक जाएगा और बेसन भी, उसके बाद ही डालना है। और यदि पनीर डाल रहे हो तो अभी डाल सकते हो। अब एक बार पलट लेते हैं, हल्का हल्का सेट हो चुका है बेसन। बस अब इस तरह से सेक लेंगे अच्छी तरह से। बेसन के साइड थोड़ा सा ज़्यादा सेकना है क्योंकि बेसन गीला है, इसीलिए रोटी तो सिका हुआ है, ज़्यादा सेकना नहीं पड़ेगा एक साइड।
थोड़ा थोड़ा तेल डाल देंगे, तेल डाल के ही सेकना है। गैस का फ्लेम लो रखें, लो फ्लेम में ही सेकेंगे कि बेसन पूरे अच्छे से सीख जाए और सब्जियाँ भी सीख जाए। दूसरी साइड भी पलट के थोड़ा सा तेल डाल देंगे। तेल डालने से अच्छी तरह से ये सिकता है। अब दोनों साइड हल्का हल्का सुनहरा कलर का हो गया है तो अब इसे निकाल लेते हैं। बची हुई रोटी का मज़ेदार सा नाश्ता बनके रेडी हो गया है। कोई कह भी नहीं सकता है कि ये रोटी से बनी हुई है। खाने में स्वादिष्ट लगता है और बनाना भी इजी है। आप सिंपल इस तरह से भी खा सकते हो या फिर पिज़्ज़ा कटर से कट कर दें तो एक एक स्लाइस उठा के आसानी से खा सकते हो और हल्का हल्का चीज़ भी ग्रेट कर लो, ऑरिगेनो डाल लो, चिली फ्लेक्स डाल लो तो बहुत ही टेस्टी लगता है। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।